नमस्कार लिपी किचन में आपका स्वागत है प्रे साब्सक्राइब किचिए मेरे चैनल को और बेल एकन को दबाईए ताकि मैं जब भी ओनलाइन हो आपको पता चेले प्लीज लाइक एंड सेर देस वीडियो इंग्रीडेंट्स के लिस्ट में यहां पर दिया है और नीचे डिस्किप्शन बक्स में दिया है वह भी आप चेक कर सकते हो आज हम बनाने चाह रहे हैं मौक करो चाओड़ो यह हमारे ओडिसा का अथेंटिक रेसिपी है और यह मकर सं करांदी इसके में मैंने चाओल को ओवरनेट विगो के रखा था फिर उसको निकाल किये पानी ड्रेन करके सुबह सुबह उसको दो तिन घंटे के लिए पुरा सुखाने के लिए छोड़ दिया है यह देखिए पुरा सूग्य है चाओल मेरा यहां पर वान टीस्पून ग्र बनानों को मैश करके लिया है 1 by 4 cup of cottage cheese लिया है काली मिर्च पाउडर लिया है मेरे घर पर बनाया यह 1 cup of doodh लिया है और half cup of freshly grated coconut लिया है और मेने यहां पर गूड अपने स्वाद के अनुशार लिया है हब कप के करें अभी हमने जो सुखाया था चावल को उसको अभी कोट के ऐसे दर दरा पाउडर के फॉर्म में डाल देंगे यह देखिए पूरा पाउडर नहीं बनाना है हमें थोड़ा सा उसको कोर्सली ग्राउंड करना है उसमें हमें सारे इंग्रीडियन्स मिक्स कर लेना ह यह देखिए मैंने सारे इंग्रीडियन्स मिक्स कर लिया है अच्छे से इसको मिला दिया है यहां पर मैंने दूद जो है पका हुआ दूद लिया है अगर आप भूग के लिए बना रहे हो तो उसको पच्छा दूद लेना है और सारे जो केला था हम उसको भी मिला के कर पर जरो ट्राइ किजेगा मुझे बतायाएगा कैसा लगा